आप लोग आप लोग आप लोग मतलब अगर आप लोग घर पे कन्या पूजन कर रहे हो, अष्टमी मना रहे हो, अरे भाई आज है महाअष्टमी, लेकिन नहीं, आप लोग कर रहे हो, आप लोग गलत हो भैया, इन लोगों से सुन, समझो, हिमाचली सिस्टर्स, अरे पूरा डीजे टब्बर, ये लोग शिमला में हैं मतलब घर में जोत वगैरह छोड़ के माता रानी की दिन चल रहे हैं, इनको कोई मतलब नहीं। अच्छे अच्छे लोग सोचते हैं कि भाई हमारे घर में जोत है, हम लोग अपने मंदिर को इस तरह से, है ना मतलब दिन में शाम में कोई नहीं होगा, मंदिर सूना होगा, लेकिन लोग जाते नहीं हैं। लेकिन ये लोग शिमला पहुंच गए। So friends, welcome to my channel, it's me Swati. कैसे हैं आप लोग? और मेरी तरफ से और मेरी फैमिली की तरफ से आप सब लोगों को हैप्पी अष्टमी। माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूरी करें। देखिए, बहुत ही ये चीज़ें ऐसा नहीं है कि ये पहली बार कुछ इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं। अगर आपको याद होगा, पिछली बार दिवाली पे जब लोग अपनी घर में पूजा कर रहे थे, तब ये दिवाली के टाइम पे भी इस तरह से निकल चुके थे। खैर, एलिगेशन सीरीज चल रही थी, आपको याद है, रिप्लाई रिप्लाई, और उसके साथ साथ ही ये लोग बाहर घूम रहे थे। खैर, इनके लिए ये सब चीज़ें नॉर्मल हैं, लेकिन मेरे को आज ये समझ नहीं आ रहा कि नवरात्रे का पावन अवसर चल रहा है, बग्गा मामा ने जो आज टाइटल लगाया, मतलब करवा चौथ की शॉपिंग, शिमला स्पेशली करवा चौथ की शॉपिंग करने के लिए गए थे तुम, कितना बड़ा झूठ, और वो भी नवरात्रों में। तो इससे ही ये चीज़ पता चलती है कि ये लोग कितना झूठ बोलते हैं। वो मोदी जी ने बोला है ना कि वो बिल्कुल चीज़ फिट बैठती है इनके स्पेशली फैमिली के लिए। झूठ बोलो, झूठ बोलो, झूठ बोलो, सुबह बोलो, दोपहर को बोलो, शाम को बोलो। अरे भाई, करवा चौथ शॉपिंग क्या आपके हिमाचल में जहाँ पे आपका घर है आसपास मार्केट नहीं है? हम्म? बड़कन्नी जी जी तो कुछ शॉप्स के नाम लेती रहती है कि वो वाला cheap tent, cheap cloth house और पता नहीं तनेजा क्लोथ हाउस और पता नहीं कौन से आ, बहुत सारी शॉप्स के नाम, वहाँ पे अच्छी शॉपिंग हो जाती है। लेकिन यहाँ पे ये जो बहाना मारा गया है ना करवा चौथ शॉपिंग, मुझे मतलब क्या ही बोले, ऊपर से झूठ और बोल रहे हैं, इनके लिए कोई फ़र्क। अरे तुम लोग सीधे सीधे बोल देते भाई, बहुत ही दिन हो गए थे, नौ महीने से हम गए नहीं थे कहीं घूमने, तो इस बार हमने सोचा भैया कि हम लोग शिमला जाते हैं। हाँ, बड़कन्नी जीजी आए और शिमला ना जाए, आपको तो पता ही है बड़कन्नी जीजी के रोम रोम में शिमला बसा हुआ है, उनका favourite hill station Shimla. Shimla से अजीबो गरीब नाता है, आप लोग को ये कई बार बोलते हुए दिखती है, ऊपर अपने घर में भी इन्होंने पूरा पोस्टर लगा रखा है। तो खैर पहुंच तो गए, लेकिन मुझे समझ नहीं आया आंचल के लिए करवा चौथ व्रत शॉपिंग शिमला से, तो ये पूरा झूठ है। क्योंकि जब मम्मी को ये लेके जा रहे थे, अरे मतलब मम्मी इनको घुमाने ले जा रही थी रिज, क्योंकि मम्मी की बहुत मेमोरीज है भैया शिमला से। बड़कन्नी जी जी ने कैमरा उठाया और मम्मी से पूछा, तो मम्मी कह रही हाँ मेरी बहुत मेमोरीज है। फिर बड़कन्नी को बोलना पड़ा अरे पापा के साथ, तो मम्मी जी को बहुत कुछ पता है कि यहाँ पे हमने बैठ के फ़ोटो खिंचाई, इस जगह पे खिंचाई, वो बात और है, बहुत सारी चीज़ें चेंज हो गई है, ठीक है। तो मम्मी दिखा रही थी, लेकिन वहीं पे करवा चौथ से रिलेट जब इन्होंने एक बात बोली, जब बग्गा मामा ने कि मम्मी ने यहाँ से हमने दो बैग देखो उठा उठा के चल रहे हैं, हमने करवा चौथ की शॉपिंग कर ली है आंचल के लिए। तो यहाँ पे भैया एक बात बताओ, करवा चौथ तो अभी बहुत दूर दूर तक है, करवा चौथ तो बाद की बात है, अभी जो नवरात्रे चल रहे हैं, लोग अष्टमी पूज रहे हैं, लोग अपने घरों में का मतलब पूजा पाठ कर रहे हैं, कितने शुभ दिन है ये नौ दिन। तुम लोगों के घर में मतलब भूल जाओ, कोई हिंदी हिंदू रिचुअल नहीं दिखाते हैं, ठीक है, सिर्फ बोलने के लिए माता रानी का आपको याद है। और श्राद्ध में भी क्या था कि बाहर समोसा पार्टी करवाई थी, लेबर्स को बाहर का समोसा चटनी वो सब खिलवाया था। अरे इनकी मम्मी ने बोला था कि देना चाहिए, मतलब हमारे पितरों को समोसा पार्टी लोग अपने हाथ से बनाते हैं, जो चीज़ पसंद होती है हमारे बुजुर्गों को, पितरों को जो चले गए हैं, उनके हिसाब से अपने हाथों से बना के दान दक्षिणा दी जाती है, प्रसाद दिया जाता है। यहाँ तो भैया ये अलग ही मतलब अलग ही तरीके के इन्होंने चीज़ें बताई हैं, और कौन से ऐसे टरू वाले हैं जो इनको जाके टोकते नहीं हैं। खैर फेस्टिवल का माहौल होता है बहुत, हर जगह लोग सोचते हैं कि माता रानी का नाम लिया जाए, लेकिन इन लोगों का Shimla Shimla इस टाइम चल रहा है। वैसे कई लोगों ने मेरे कमेंट सेक्शन में भी कहा है कि इनके लिए बड़ी चीज़ नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये पिछली बार भी इस तरह की हरकतें करते हुए दिख रहे थे। लोग दिवाली मनाते हैं, हाँ, लक्ष्मी गणेश जी की पूजा करते हैं, ये लोग बाहर घूमते हुए दिख रहे थे। और आज के वीडियो में तो खुद इनकी मम्मी ने बोला है, जब बग्गा मामा ने कहा था कि बहुत रौनकें लगी हैं, कल मैंने जब हम आए थे इतनी भीड़ नहीं थी, लेकिन आज थोड़ी भीड़ दिख रही है, तो मम्मी जी ने तुरंत बोला था कि लैंडस्लाइड की वजह से भी अब थोड़ी भीड़ कम है, प्लस माता रानी के नवरात्रे चल रहे हैं, तो इनको पता सब है। लेकिन ये लोग, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। जो नॉर्मल है ना लोग, जो घर में पूजा पाठ कर रहे हैं, उनको उनको ये चीज़ें बहुत पता है, मतलब फ़र्क पड़ता है कि नहीं हमारा मंदिर में जोत जलती रहनी चाहिए भाई। लेकिन यहाँ पे अच्छा एक और बात, ये करवा चौथ वाला तो झूठ इन्होंने बोला ही बोला है, साथ में इनके एक टरू वाली उन्होंने भी कमेंट किया है कि शादी तो हो जाने दो, इतनी भी क्या जल्दी है करवा चौथ की। अरे भैया इनका हमेशा से रहता है, क्योंकि अभी करवा चौथ आने वाला है, जो चीज़ें चल रही होती हैं, लेकिन अभी नवरात्रों में जहाँ पे पूजा पाठ, ठीक है, भगवान की आराधना करना, दोनों टाइम चालीसा करना, आरती करना, उससे दूर दूर तक हम्म, कोई इन लोगों का नाता नहीं है। खैर ऊपर से मम्मी को दिखा रहे हैं, मम्मी को वॉल देख रही हैं, खिड़कियां देख रही हैं, नज़ारे देख रहे हैं बाहर के, फिर मम्मी को लेके घूम रहे हैं। और बड़कन्नी जिज्जी ने बीच बीच में अपनी झलक दिखाई है, वो बात और है, उनके चैनल पे उनकी कोई वीडियो नहीं आई है। साथ में छुटकन्नी जिज्जी को भी दिखाया गया है। अच्छा मैंने एक चीज़ नोट करी, जो बड़कन्नी जिज्जी ने भैया ब्लैक एंड वाइट शर्ट लेके गई थी, फिर कह रही थी एक मैं छुटकन्नी को भी दे दूंगी, तो आज बड़कन्नी, छुटकन्नी और भैया जिज्जा जी तीनों ने सेम सेम मैचिंग पहना हुआ था। अगर आपने नोटिस किया हो इनकी वीडियो में भैया दिखे तो थे जिज्जा जी साइड में, मेरे पास टाइम स्टैम्प भी किसी ने दिया हुआ है, जब वो छुटकन्नी पोहा खा रही थी धूप में बैठ के, तो साइड में जो बड़कन्नी जिज्जा जी हैं वो लेते हुए जा रहे थे कुछ प्लेट में, तो उनका भी थोड़ा सा दिख, मतलब पीछे से बैक दिखी है।
तो क्या ही बोले, खैर है। और कुछ लोग तो कह रहे हैं, भैया ये वीडियो पुराना है, ये लोग कोर्ट केस के लिए गए थे, ठीक है तो वहाँ का है। खैर मैं क्या ही बोलूँ, भाई मेरे को ये जहाँ तक ये पता है कि यस इस टाइम लोग घर में रुकना चाहते हैं, लेकिन ये लोग अजीबो गरीब मतलब कहाँ से आते हैं, किस गोले के लोग हैं ये लोग, जो माता रानी को, है ना, घर में कोई मंदिर नहीं, इनके, इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है Shimla, बस घूमना फिरना शॉपिंग करना, है ना, यही है। और आप उधर देख सकते हैं अंकुश के घर पे कितने अच्छे से पूजा पाठ दिखाया जाता है, कौन करता है ना रियल में, कितने मतलब चाहे दस दस मिनट का वीडियो उनके हमेशा आपने देखा होगा पूजा रूम में मम्मी हमेशा पूजा करते हुए दिखती हैं, तो कितनी पॉजिटिविटी उनके वीडियो में दिखती है, ठीक है। तो आज का वीडियो जो ये इन्होंने डाला था Shimla वाला, जिसमें ये, हाँ बड़कन्नी जिज्जी ने कई बार कैमरा पकड़ा, जिसमें इन दोनों ने मिलके रील्स बनाए, ठीक है। छुटकन्नी को सिर्फ तभी यूज़ किया गया जब उनको मैग्नेट, जो वो मैग्नेट्स होते हैं वो ख़रीदने थे। और बड़कन्नी जिज्जी ने तो भैया वहाँ पे एक आंटी जी कुछ पैसे मांग रही थी, तो बड़कन्नी जिज्जी को बोल दिया कि तुम्हारा, तुम्हें घर अच्छा मिलेगा, वो उसी से खुश हो गई। लो भैया इनको तो लगता है कि भाई मेरी अभी तक शादी ही नहीं हुई और तुम लोग ऐसे ही बस मुझे बोलते रहते हो कि मैं थर्टी सेवन फोर्टी की हो गई हूँ। देखो इनको तो अभी भी मैं बिल्कुल, अरे भैया तुम्हारे कपड़ों के, कई लोग इस तरह से कपड़ों से जज कर लेते हैं, है ना। अब तुम अगर सूट वूट पहन के जाती तब उनको लगता कि यस तुम मैरिड हो, लेकिन तुम इस तरह से घूम, तुम लोग पहनते कब हो, तुम लोग जब ससुराल जाते हो तो फटी हुई जीन्स पहन के जाते हो, है ना। तो कपड़ों की वजह से जिज्जी आपको शायद बोल दिया उन्होंने, लेकिन जिज्जी वाज लाइक हाय मेरे को तो ये समझ रही है कि मेरी शादी ही नहीं हुई, वो भी बात ठीक है, है ना। और मम्मी जी, भैया मम्मी जी बस ये थी, बस तू खींच मेरी फोटो, तू खींच मेरी फोटो, मैं इधर खड़ी हूँ तो फोटो खींच, मैं खिड़की पे खड़ी हूँ तो मेरी फ़ोटो खींच। बग्गा मामा से ये भी बोल रही थी कि अगली बार भैया हम लोग सब मिलके, मतलब सब लोग ऐसा करेंगे, जब अंचल भी आ जाएगी तो हम बड़ी गाड़ी करके आ जाया करेंगे, सेल्फ ड्राइव करके किराए पे ले लिया करेंगे बड़ी गाड़ी, है ना। और जब ये बड़कन्नी और जिज्जा जी नहीं होंगे तब हम चारों ही आ जाया करेंगे। अरे भैया अंचल, बग्गा, मम्मी और परीतो, परीतो का आना ज़रूरी है भैया, खर्चा वही करती है, उसको छोड़ के थोड़ी आएंगे। तो मम्मी जी वॉज लाइक नहीं नहीं भारत उसके बिना तो मेरा मन ही नहीं लगता, भारत और बड़कन्नी के बिना, उनके बिना मेरी फैमिली पूरी नहीं है। तो बग्गा मामा ने कई बार बोला भैया जब अंचल आ जाएगी तब रौनकें लगाएगी मम्मी, तुम भी ऐसी बोलती रहती हो, है ना। तो कहीं ना कहीं, और फिर बाद में ये भी हो रहा था कि तुम लोग जब घूमने जाओगे ना, पहले तुम लोग घूमना, फिर हम लोग Shimla और जगह, Shimla में बहुत जगह हमने नहीं देखा है, तो वो जगह हम लोग तो एक्सप्लोर करेंगे, पहले तुम लोग घुमाना फिर हम लोग सब मिलके साथ साथ घूमेंगे। हाँ वहाँ पे अंकुश के घर पे छुटकन्नी ने क्या शर्ट शर्ट कह रही हूँ, शर्त डाली थी, अगर आप लोग को याद हो, कि भैया ऊपर रहेंगे हम, घर बनवाओ।
नीचे, ठीक है, तुम ऊपर नीचे करते रहो और बिल्कुल बॉन्डिंग है ना, बॉन्डिंग हमारी बनाने के लिए कोई इंटरफेयर ना करे, जिसको आना है वो नीचे से निपट के चला जाए, ऊपर कतई आने की ज़रूरत नहीं है। भैया यहाँ पे देख लो भैया, यहाँ पे तो साथ साथ ट्रैवल भी करना है, बॉन्डिंग कैसे बनेगी भैया दुपट्टा की और आंचल की और इसकी बग्गा की। हाँ मतलब ये लोग वो छुटकन्नी कह रही थी ना कि हम ऊपर भी आएंगे नीचे भी आएंगे, जहाँ मन रहे, जिसका जहाँ मन करे, जिस कमरे में भी रहे, हर रूम मतलब इतना सुंदर इतना सुंदर है। अरे भैया वो शिफ्टिंग वाला वीडियो याद नहीं आपको? तो मैं यही सोच रही थी कि फिर भैया जब फिर यहाँ पे इस केस में बॉन्डिंग कैसे बनेगी, साथ साथ ही चिपक चिपक के घूम रहे हो तुम लोग, हर जगह जहाँ जाएंगे वो लोग, तुम लोग साथ में निकल लोगे तो बॉन्डिंग कैसे बनेगी? मतलब दूसरे के घर में ससुराल सास के लिए अलग रूल। हाँ लेकिन इस बार मैंने नोटिस किया कि भैया तुम्हारी बड़कन्नी जिच्ची हर जगह तो आपकी बेस्ट फ्रेंड आती थी, इस बार आपकी बेस्ट फ्रेंड क्यों नहीं आई? बेस्ट फ्रेंड को बिल्कुल नहीं दिखाया गया, तो क्या बेस्ट फ्रेंड नहीं आई है अपने ससुराल? जो जिज्जी आपको, जो आपके टरू वालों ने नीचे लिखा था कि जिज्जी एक दो दिन पूरे, हाँ दिन रात रुकना अपने ससुराल में, तो क्या अभी तक आपने ससुराल में जाके अपनी सासू माँ से बात नहीं करी है? उनको तो खैर वो वीडियो में आएंगी कि नहीं आएंगी? क्या हो गया मतलब ससुराल सास सासू माँ से लड़ाई हो गई क्या जिज्जी आपकी, जो आप इस बार उनको अपनी बेस्ट फ्रेंड को लेके नहीं गई? तो फ्रेंड्स यही था इनका वीडियो। मतलब थोड़ा बुरा लगता है कि यार अच्छे अच्छे लोग पूजा पाठ कर रहे हैं, लेकिन इन लोगों को घूमने से फुर्सत नहीं है। नौ महीने बाद गए हैं, अब रास्ता सेफ है, जिसको भी हिमाचल आना है Shimla आना है बिल्कुल आ सकता है। वो बात और है डाइवर्जन्स थे, रोड भी कहीं कहीं जगह ब्रेक थी, लेकिन हम लोग ज़रूर, हम लोग को जाना ही था भाई। हाँ बड़कन्नी आए और Shimla ना जाए, हो नहीं सकता। खैर बग्गा बाबा ने बीच बीच में ये भी बोला है कि ये लास्ट ट्रिप है हमारी फैमिली के साथ, उसके बाद तो भाई अंचल आ जाएगी। भैया कहीं ऐसे ही ना हो आंचल के आने के बाद बस आंचल और बग्गा निकल जाए, पूरी फैमिली ट्रिप साथ में हो ही ना पाए। सही बात है, हो सकता है शादी के ये लास्ट ही ट्रिप हो शादी के पहले पूरी सबकी मिला के। तो चलिए फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो। अब क्या ही बोले इन लोगों के, ये लोग अलग ही गोले के लोग हैं। हाँ तो बाकी यस जब ये पता चला होगा या बहुत पहले का वीडियो है जिज्जी का, क्योंकि पुराने वीडियोस बना के रखते हैं। वैसे भी आज कौन सा डे है, आज संडे है। हाँ मम्मी जी को छुट्टी मिल गई थी या मम्मी जी ने छुट्टी कर ली थी, या ये कल का वीडियो है सैटरडे, तो या फिर पुराना वीडियो है। वैसे तो मम्मी जी को छुट्टियाँ नहीं मिलती है, लेकिन जब घूमने घुमाने की बात आती है तो मम्मी जी को फटाफट छुट्टियाँ मिल जाती है, है ना मम्मी जी? शॉपिंग के टाइम पे नहीं मिलती है मम्मी को छुट्टी, बच्चा लड़का अकेला जाता है शॉपिंग करने। चलो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का वीडियो, अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। और यस हैप्पी अष्टमी सबको। और आज मैं लाइव नहीं आई थी, थोड़ा सा मैं भी आज बिजी थी, लेकिन मैंने सबको मिस किया और सबको जो लोग भी आते हैं लाइव स्ट्रीम में थैंक यू सो मच. अगर मुझे टाइम मिला तो बाद में थोड़ी देर के लिए मैं आ जाऊँगी। बाकी इन लोगों का क्या ही करें, मतलब ये लोग घर पे छोड़ छाड़ के सब कुछ नौ महीने बाद आए, भैया जाना ज़रूरी था, घर में काम भी चल रहा है, नवरात्रे चल रहे हैं, तो क्या हुआ, घूमना इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट. हाँ घर पे चाचा जी को लगा के आए थे कि चाचा जी सब कुछ देख लेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye, take care.